हेलो दोस्तों मैं सहरों मली का आप सभी का वाइफाई स्टेडी स्टूडियुज में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज के लाइव टेस्ट में हम देखने वाले हैं बाइलो जी का एक पहुती इंपोर्टेंट टोपिक इंपोर्टेंट होंगे सभी एक्जाम के पॉइंटो पी से और ये सभी कोशन एक्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं तो आप इस टेस्ट को सुरू से लेके एड़ तक देखेगा और इन टोप फोर्टी कोशन में से आप कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर इसे वीडियो के नीचे कमेंट वोक्स में जुरूर बतेगा दोस्तो अगर आप चाहते हैं एक भी दिन का टेस्ट मिस ना हो तो चैनल को सब्सकाइब कर लिजे और टाइम को नोट कर लिजे सुबच यह बज़े वीडियो डेली अपलोड होती है और देखे दोस्तो अनकेडमी की तरब से स्कूलिंग स्टूडेंट के लिए एक इनिसेटिव ले गए है जिसमें आपको 9 से लेके 12 तक के सारे कोर्सिज मिल जाते हैं अनकेडमी पर आप ये सभी कोर्सिज अनकेडमी पर जोइन कर सकते हैं तो आप इस कोड को नोट कर लिजे दोस्तो आज के लाइव टेस्ट को सुरू करने से पहले मैं आपको कल के लाइव टेस्ट से कोशन पूछूंगा जिसका आंसर आप सभी को नीचे कमेंट बोक्स में बताना होगा कोशन है हाल ही में RBI के डिप्टी गवर्नर कोन बने है तो इसका सभी आंसर आपको बताना है नीचे कमेंट बोक्स में जो अभी नए निउक्त होएं वो आपको बताना है ठीक है और RBI के वरतमान में गवर्नर कोन है ये भी आप मुझे कमेंट बोक्स में बताएगा ये आपके लिए कोशन है अब यहाँ पे आज जाते हैं पीलिया से दोस्ट परवावित होता है यानि कि जोन डिस से दोस्ट परवावित क्या होता है बिल्कुल दोस्तों लीवर य कवक जनित है इसका सही आंसर बताएगा देखे दोस्तों इसका सही आंसर हैगा गंजापन बिल्कुल सही है और इस ओप्शन दी चले नेक्स कोशन तीसरा कोशन है बी सी जी यानि की बेसल्स कालमेट ग्यूरीन का टीका निमिन में से किसमें लगाया जाता है इसका सही आंसर एगा दोस्तों बिल्कुल टीबी में यानि की जो टीबी का मरीज होता है उसको तो इसका सही आंसर हैगा ओप्शन दी चले नेक्स कोशन पर आते हैं टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग परभावित होता है बहुत बार ये कोशन आता है और आरार्बी य दोस्तो टाइफाइड से सरीर का कौन सा अंग परभावित होता है तो आथ इसका सही आंसर रहेगा ठीक है नेक्स कोशन है हेजे का कारण है देखिए टेस्ट आपको अच्छा लगता है प्लीज लाइक कर दिया करें और जितने भी दोस्त आपके ग्रूप में है तो उनको भी सेर कर दीजे स्ट्रेस्ट को भी ताकि मैक्सिम स्टुडेंट हमार साथ में जुड़ सके हेजे का कारण दोस्तो जिवानू है तो इसका सही आंसर रहेगा ओप्शन है चले नेक्स कोशन और देखे नेक्स कोशन पर जाने से पहले मैं आपको छोटी से इन्फोर्मेशन देना चाहता हूँ अगर आप में से कोई भी दोस्त घर पे बैठके कम्प्लीट त्यारी करना चाहता है किसी भी एक्जाम की एससी बैंक रेलवेइ डिफेंस यूपियसी तो आप घर पे बैठके कर सकते हैं त्यारी अनकेडमी के सब्सक्रिप्शन को जोइन करके अनकेडमी लर्निंग आप डाउनलोड करिए उसमें अपना गोल सेलेक्ट करिए जिसे एक्जाम की भी आप त्यारी करना चाहते है यह एपलाइड हो जाएगा तब आपकी फीस कम हो जाएगी उसका आपको पेमेंट करना है ठीक गईस घर पे ही रहके आप सारी चीज़े कर सकते हैं आपको कहीं पर जाने की ज़रुरत नहीं है और यही अभी का समय है किसी को घर से बार जाना भी नहीं है ठीक है चलिए नेक्स्ट हमारा कोशन है इसलीप एपिनिया एक भैंकर निंद्रा दोस है जिसमें लोग जिसमें लोग दोस्तो इसका सही आंसर है निंद्रा में बार-बार स्वास बादित होता है यानि कि रुक-रुक के जिसमें स्वास आती है इसका सही आंसर ओप्शन C रहेगा Next हमारा question है Ebola 1 है बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर हैगा प्राण घातक विशानू इसका सही आंसर ओप्षन बी रहेगा ठीक है? चले, नेक्स्ट हमारा कोशन आता है सूची 1 को सूची 2 से सुमलित कीजिए नीचे दे गए कूट का प्रियोक कर सही उत्तर चुनिये तो देखिए, यहाँ पर आपको बताना है बिल्कुल ओप्षन ए प्लेक का जिवानों हो जाएगा ठीक है? और आपका एड्स का हो जाएगा विशानों ठीक है? गंजापन अभी मैं आपको बता के आया था उपर कवक ठीक है? और मलेरिया प्रोटो जोगा यहाँ पर इसका सही आंसर ओप्षन यह जाएगा पहले का फोर्थ हाँ यह हो जाएगा ठीक है गईस तो यह आप नौट कर लिजे ऐसे कोशन बहुत सारे आते हैं ठीक है? इसको भी बताइए सूची 1 को सूची 2 से सुमलित कीजे और नीचे दिये गए एक कूट का परियोग कर सही उतर चुनिये बिल्कुल देखिए यहाँ पे इसका सही आंसर क्या रहेगा? मेरिसमस दिर्द कालीन उपास हाँ ठीक है और यहाँ पे भई टीबी का हो जाएगा बिल्कुल यह भी इसके सामने है यह भी है तो यह इसका हो जाएगा तो मतलब जो जिसके सामने लिखा है वह ही है पहला दूसरा तीसरा चोथा इसका ओप्शन ए रहेगा आपका भी यही आ रहे हैं न? चले कोई बात नहीं नेक्स्ट कोश्चन पर चलते हैं और नेक्स्ट है एड्स निमिन में से किस रोग नाम का संक्सित रूप है जल्दी बतिए एक्वार्ड एम्यून डेफिशेंसी सिंड्रोम बिलकुल ओप्शन सी इसका सही आंसर हैगा प्यार दोस्तों नेक्स्ट हमारा कोशन है एड्स विसानों के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा है दोस्तों इसका सही आंसर हैगा जीडो वुडीन बिलकुल सही है ओप्शन रहेगा ए रेट आंसर चले नेक्स्ट कोशन दूर दरस्टी दोस यहाँ पर दूर दरस्टी दोस होगा दरस्टी दोस नहीं दूर दरस्टी दोस के निवारन के लिए उप्योग किया जाने वाला लेंस यानि कि हाइपर माइट्रोपिया के निवारन के लिए कौन सा लेंस उप्योग किया जाएगा बिलकुल दोस्तों उत्तर लेंस रहेगा यानि कि कौन्वेक्स लेंस ठीक है करेक्ट आंसर इज ओप्षन है उत्तर लेंस यानि कि इंगलिश में बोलते हैं कॉन्वेक्स नेक्स्ट है सरीर के अंदर लोहों की कमी से उत्पन होने वाला रोग है हाँ बिल्कुर सही है एनीमिया यानि की रख थीनता ओप्षन रहेगा ए रेट आंसर नेक्स्ट है नेमिन में से किस रोग को एन्टी बायोटिक्स द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता जल्दी बते खसरे को ठीक है दोस्तों खसरा यानि की मिसल्स इसका सही आंसर रहेगा तो इसको नहीं ठीक किया जा सकता है एन्टी बायोटिक्स है नेक्स्ट है निमिन में से कौन सा जल जनित रोग है तो जल जनित रोग है दोस्तों हे जा ठीक है correct answer रहेगा option C टाइफाइड विसिस्ट उधारण है तो टाइफाइड विसिस्ट उधारण है दोस्तों किसका जल जन रोगों का correct answer option C रहेगा नेक्स्ट है निमिलिकित रोगों में से एक जो पानी के परदूशन की वज़े से नहीं है तो प्यारे दोस्तों इसका सही answer रहेगा हेपेटाइटस B ठीक है option रहेगा B right answer निमिलिकित में से कौन सा bird flu विसानू है तो इसका सही answer रहेगा H5N1 बिल्कुर से यह दोस्तों next question आता है H1 और N1 विसानू प्राय समचारों में निमिलिकित में से किस एक बिमारी के संदर में उलेक किया जाता है तो यह आप सभी का सही answer आना चाहिए स्वाइन फ्लू दोस्तों इसका सही answer रहेगा correct answer is option D पीलिया किसके संकर्मन के कारण होता है यह तो हो चुका है ना आई वाला question हो चुका है जल्दी बता दीजे मनुष्य के नित्रों के सवास्त संचालन के लिए आवश्यक विटामिन है मैंने विटामिन के उपर एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें सारे विटामिन के related question मैंने cover की थे 50-60 question थे उसमें अगर आपने वो देखी होगी तो आंजर बता देंगे बिल्कुल दोस्तों विटामिन रहेगा ए रहेट आंसर प्लैग किस से फैलता है तो प्लैग दोस्तों किस से फैलता है जिवानू से इसका सही आंसर option ए रहेगा एड्स का कारण है एड्स का कारण क्या है तो मेरे प्यारे दोस्तों एड्स का कारण है वाइरस ठीक है option रहेगा c रहेट आंसर एड्स विसानू में होता है आर एन्ने प्लस प्रोटीन ठीक है correct आंसर रहेगा option c वही अगर आप यहां तक की वीडियो देख रहे हैं और सेयर भी एड्स के लिए उत्तरदाय विसानू उधारन है इसका सही आंसर रहेगा रेट्रो विसानू का correct answer यह option d काली मोत यानि की black death किसे कहते हैं देखते हैं इसका आंसर कितने student सही कर पाते हैं दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा plague यानि की option रहेगा बी रेट आंसर केंद्रे ओस्दी सोध संस्था इस्थित है cdri इस्थित है बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों लखनाओं इसका सही आंसर रहेगा निमिल में से कौन सा रोग जिवानू के कारण उत्पन होता है बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा t b ठीक है ए इसका correct answer रहेगा Ebola virus का नाम लिया गया है Ebola virus का नाम कहां से लिया गया है यह question भी आया है भई आपका UP RO में आया था ARO में आया था एक नदी के नाम से लिया गया है option रहेगा B return चिकिन गुनिया बिमारी फैलती है बिल्कुल दोस्तों मच्छर से फैलती है चलिए सभी का answer जा रहे है option A BCG का टिका कितनी उम्र में लगाया जाता है BCG का टिका कितनी उम्र में लगाया जाता है तो देखे दोस्तों BCG का जो टिका लगता है वो लगता है नवजात को option रहेगा C return मायोपिया किस अंग का दोस है तो यह तो बहुत ही easy वाला question हो गया वैसे कई बार आया है तो मायोपिया भाई नेत्र का दोस हो गया निकी रोग हो गया ठीक है चलिए next question निकट दरस्ती दोस्त को ठीक किया जाता है तो दूर दरस्ती दोस्त को जब convex से करते हैं तो निकट दरस्ती दोस्त को अब्दल लेंज यानि की concave लेंज से option रहेगा B right answer दरस्ती दोस्त यानि की मायोपिया वाला व्यक्ति देख सकता है इसका सई आंसर हैगा निकट इस्थित वस्तो को इस पस्त रूप से देख सकता है correct answer यह option है ELISA प्रिक्षन किया जाता है ELISA जो जाच है वो किया जाता है किस की पहचान करने के लिए दोस्तो इसका सही आंसर बते ही है तो इसका सही आंसर हैगा AIDS पहचान के लिए correct answer यह option है next हमारा question कह रहा है खसरा यानि की missiles की बिमारी होती है और यह बिमारी होती है वाइरस से इसका भी correct answer option ए रहेगा next है mini माता रोग शरीर में किस धातू की हानी कारक हानी कारक मातरा की कारण होती है मीनी माता आपने सुना होगा और इसको बोलते हैं चिकन पोक्स पारा मरकरी ठीक है ना तो यह पारा यानी की मरकरी की अधिक मातरा होने के करण मीनी माता रोग का मुख्य कारण है चलिए यह तो सेम कोशन हो गया पारा की मातरा बढ़ना ठीक है टेटिनेस नामक रोग निमिन नाम से भी जाना जाता है तो इसका सही आंसर रहेगा लोग जा यानी की ओप्शन रहेगा सी रहेट आंसर ठीक है करेक्ट आंसर यह उप्शन से तो मेरे प्यारे दोस्तों आज की वीडियो में यह 40 कोशन थे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ में सेयर करिए और सुबह 6 बज़े मैं डेली वीडियो लेके आता हूँ आप पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम से टेलिग्राम पे सोरप सर जी के सर्ज करना वहाँ पे आपको सारी पीडियाप नोट्स मिल जाएंगे ठीक है आप मुझे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पर भी फोलो कर सकते हैं अपने स्कोर बता दीजिए कमेंट में कि आपका स्कोर क्या रहा चालीस कोशन में से और वाइफाइ स्टडी की तरप से दो नई चैनल लॉंच किये गए हैं एक तो लाइव टेस्ट और एक टिफेंस एक्जाम के लिए दोनों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में हैं तो आप इन दोनों चैनल को सब्सकाइब कर लीजे और अच्छे तरीके से यहाँ पर भी वीडियो देखना स्टार्ट करिए फिर मिलते हैं एक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत नेवाद आपका दिन सुपर